हेलो स्टूडेंट, मैं दीपेश केसरवानी अपने इस यूट्यूब चैनल study stars में आपको मैथ्स, रीजनिंग और छत्तीसगढ़ से संबंधित चीज़ों की जानकारी देता हूं। हम लोग देख रहे थे CG patwari के जो क्वेश्चन है उसको पेपर का सॉल्यूशन। अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं या मैथ्स या रीजनिंग पढ़ते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर ये सारे वीडियो देख सकते हैं, जिसमें cgvyapam के क्वेश्चन हैं, सी जी पी एस सी द्वारा पूछे गए क्वेश्चन हैं, सी जी आर आई द्वारा पूछे गए क्वेश्चन हैं, ये सारे क्वेश्चन हैं। तो चलो हम लोग देख रहे थे CG patwari के क्वेश्चन, उसको देख लेते हैं। CG patwari 2017 ये पार्ट फाइव है, part one, part two, part three and part four ये कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें कंप्यूटर, हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन हुए हैं और मैथ्स के क्वेश्चन हुए हैं। तो आज मैथ्स का जो है दूसरा पार्ट है, बाकी ये क्वेश्चन पेपर का पार्ट फाइव है। क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन कर रहे हैं हम CG patwari 2017 में जो एग्जाम हुआ था उसका। चलिए देखते हैं हम लोग आगे। क्वेश्चन नंबर 48 तक हम लोगों ने पिछले वीडियो में देख लिया था। आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 49 से। तो 49 में इक्वेशन दिया है, उसका सॉल्यूशन देखते हैं हम लोग। देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे है, जैसे वन है तो वन को वन बाई वन लिख लिए, वन बाई टू है तो वन बाई टू को लिख लिए, वन बाई टू की पावर टू है तो उसको हम वन बाई फोर लिख लेते हैं, वन की वन बाई टू की पावर थ्री है तो उसको वन बाई एट कर लेंगे, जो टू की पावर थ्री है उसको, और वन जो टू की पावर फोर है इसको वन बाई सिक्सटीन कर लिए, माइनस में क्या है थर्टी वन अपॉन सिक्सटीन है। तो इसको हम जब एट करते हैं तो हमारा लघुत्तम आ जाएगा नीचे सोलह। जैसे सोलह है उसको एक से डिवाइड करेंगे तो यहाँ आ जाएगा सोलह, फिर सोलह को दो से डिवाइड करेंगे तो ऊपर में आ जाएगा आठ, फिर सोलह को हम लोग चार से डिवाइड करेंगे तो ऊपर में आ जाएगा चार, और सोलह को आठ से डिवाइड करेंगे तो ऊपर में आ जाएगा दो, और सोलह को सोलह से डिवाइड करेंगे तो एक आ जाएगा। जब इसको एड करते हैं तो ये आ जाता है इकतीस बटे सोलह और माइनस इकतीस बटे सोलह, तो मतलब ये पूरी तरह कट जाएगा, माइनस और प्लस में, इसलिए तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा ऑप्शन ए जीरो आ जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, यदि ए अनुपात बी है और दो अनुपात तीन है तब ये इक्वेशन दिया हुआ है उसको सॉल्व करना है हमें। तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको दिखाता हूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सॉल्यूशन यहाँ है, आप देख सकते हैं। यदि ए अनुपात बी का अनुपात दो अनुपात तीन है तो ये जो इक्वेशन दिया था वही है, आप इसको मैं दिखा देता हूँ आपको, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं हम लोग। देखिए सबसे पहले आप क्या करना है, यहाँ ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन दिया है, उस फिर ए इक्वल टू हम लोग क्या लेंगे दो अनुपात तीन, तो बी मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये यहाँ से यहाँ चले जाएगा तो ये इक्वेशन हमारा वन हो जाएगा। अब इसी को ए की वैल्यू को हमें इस जो इक्वेशन दिया हुआ है इसमें रख देंगे, इस समीकरण में रख देंगे हम लोग। तो देखिए ए की ए का जो वैल्यू यहाँ रखेंगे तो यहाँ आ जाएगा दो बाई तीन, फिर बी है, फिर ब्रैकेट क्लोज सिक्स पावर में हो जाएगा, माइनस बी का पावर सिक्स हो जाएगा, यहाँ बी है ऑलरेडी, जहाँ जहाँ ए है वहाँ वहाँ वैल्यू रखेंगे हम लोग ए वाली वैल्यू, और यहाँ पे ए की वैल्यू यहाँ पे रख देते हैं। जैसे ए की पावर फोर है तो दो अनुपात तीन बी का पावर फोर हो जाएगा, माइनस बी, बी की पावर फोर है यहाँ, बी की माइनस बी की पावर फोर ही रहेगा, फिर ब्रैकेट में ले लेते हैं ए की पावर टू है तो यहाँ पे देखिए दो बी अपॉन थ्री की पावर टू हो जाएगा, प्लस कर लेंगे, फिर ए है यहाँ पे तो टू बी अपॉन थ्री हो जाएगा और बी मल्टीप्लाई में रहेगा प्लस बी का स्क्वायर।
तो इसको सॉल्व करते हैं, जब दो की पावर छः करेंगे तो आ जाता है चौंसठ और बी की पावर सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, और तीन की पावर छः करेंगे तो आ जाएगा सात सौ उनतीस, माइनस में रहेगा बी की पावर सिक्स। सेम नीचे इसी प्रकार नीचे भी करेंगे, दो की पावर चार है तो सोलह आ जाएगा, तीन की पावर चार होगा तो इक्यासी आ जाएगा, बी की पावर चार हो जाएगा, माइनस में बी की पावर फोर रहेगा। इसको भी सॉल्व कर लेंगे, दो की पावर दो है तो चार आ जाएगा और बी की पावर दो हो जाएगा और तीन की पावर दो होगा तो नौ हो जाएगा। सेम दो गुणा बी है, फिर बी है यहाँ पे तो टू बी स्क्वायर हो जाएगा, अपॉन थ्री रहेगा, मतलब नीचे में थ्री रहेगा और यहाँ पे बी का स्क्वायर हो जाएगा। इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। जब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, देखिए देखिए यहाँ से सॉल्व करते हैं तो सात सौ उनतीस इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो चौंसठ बी की पावर सिक्स माइनस सात सौ उनतीस बी की पावर सिक्स हो जाएगा और सात सौ उनतीस नीचे आ जाएगा, लघुत्तम आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर यहाँ इसको ही सॉल्व करते इक्यासी इस साइड आ जाएगा, इक्यासी और बी की पावर फोर आ जाएगा। फिर मल्टीप्लाई में यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं, इसका लघुत्तम निकाल लेंगे हम लोग, इसका लघुत्तम निकालते हैं तो नाइन आ जाएगा और इसमें फिर सॉल्व करते हैं हम तो फोर बी की पावर टू रहेगा, सिक्स बी की पावर टू हो जाएगा, नाइन बी की पावर टू हो जाएगा। तो देखिए सात सौ उनतीस है, यहाँ से कट जाएगा, इक्यासी से नौ बार में चले जाएगा सात सौ उनतीस तो नौ बचेगा और नौ भी यहाँ से कट जाएगा, ये कट गया। अब इसका सॉल्यूशन हम लोग और नीचे देख लेते हैं, आगे जो बचेगा वो क्या बचेगा, यहाँ पे देखिए ये भी माइनस हो जाएगा, माइनस सात सौ उनतीस से चौंसठ हो जाएगा तो यहाँ पे माइनस छः सौ पैंसठ बी की पावर सिक्स आ जाएगा, यहाँ भी माइनस हो जाएगा तो यहाँ नीचे आ जाएगा पैंसठ बी की पावर फोर, क्योंकि इक्यासी कट गया है सात सौ उनतीस से। और यहाँ पे जो है सबको ऐड कर देंगे, फोर बी की पावर टू और सिक्स बी की पावर टू और नाइन बी की पावर टू, तो ये हो जाएगा नाइनटीन बी की पावर टू। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो बी की पावर टू है और बी की पावर फोर है और यहाँ बी बी की पावर सिक्स है, तो ये पूरी तरह बी बी कट जाएगा यहाँ से, ये बी की पावर फोर भी कट जाएगा और बी की पावर टू भी कट जाएगा बी की पावर सिक्स से। बचेगा क्या, माइनस माइनस भी यहाँ भी कट जाएगा, यहाँ बचेगा छः सौ पैंसठ बटे पैंसठ गुणा उन्नीस, तो उन्नीस से ये पैंतीस बार में कट जाएगा, ऊपर पैंतीस बचेगा नीचे पैंसठ बचेगा और पैंसठ है नीचे ऊपर पैंतीस है, तो ये किससे चले जाएगा, पाँच से चलेगा, पाँच सत्ते पैंतीस हो जाता है और पाँच से तेरह बार में, तो आगे हमारा सात बटे तेरह हमारा आंसर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं हम लोग ऊपर, यहाँ आप देख सकते हैं आंसर के हमारा ऑप्शन है सात बटे तेरह, ये हमारा आंसर हो जाएगा। और आपको समझ में आ गया होगा कि एक एक वैल्यू हमें रखना है सिर्फ इसमें और उसके बाद आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन देखते हैं, निम्न चित्र में छायांकित भाग का आयतन है यदि, तो देखिए यहाँ पे क्या बोला, छायांकित भाग का आयतन पूछा है हमें, ठीक है। यदि करके क्या बोला, लंबवृत्ति की शंकु के आधार की त्रिज्या अगर छः सेंटीमीटर है, बेलन के आधार की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है, बेलन तथा लंबवृत्तीय शंकु के आधार की आधार क्या है, समकेंद्रीय है, मतलब दोनों के केंद्र सेम है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, ये जो छायांकित भाग है उसका हमें आयतन पूछा है, तो कैसे निकलेगा आयतन ये देखते हैं हम लोग। यहाँ पे देखिए शंकु का जो है त्रिज्या दिया हुआ है छः सेंटीमीटर, शंकु है इतना बड़ा, यहाँ इसकी त्रिज्या दिया है छः सेंटीमीटर, मतलब यहाँ से बी से लेकर बी तक की दूरी, ठीक है, ये छः सेंटीमीटर है। फिर बेलन की आधार की त्रिज्या दिया है तीन सेंटीमीटर, मतलब बेलन कहाँ से है, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक है तो तीन सेंटीमीटर है बेलन। बेलन तथा लंब सं, लंबवृत्ति शंकु के आधार समकेंद्रीय है, दोनों के क्या है, समकेंद्रीय है, एक ही रेखा पे है। चलिए तो यहाँ छायांकित भाग को निकालना है हमें, तो क्या करेंगे हम, ये शंकु है तो शंकु का आयतन निकालेंगे हम और शंकु के आयतन से हम बेलन के आयतन को माइनस कर देंगे, तो हमें क्या निकल जाएगा, हमारा जो छायांकित भाग है उसका आयतन निकल जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम शंकु का आयतन निकालते हैं। तो शंकु का आयतन का फार्मूला क्या होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक बटे तीन पाई आर क्या है हमारा शंकु का, यहाँ पे छः सेंटीमीटर दिया है तो छः सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा इंटू एच, एच हमें दिया है यहाँ पे शंकु की ऊंचाई दस सेंटीमीटर, तो यहाँ पे एच आ जाएगा दस। इसको हम सॉल्व करते हैं तो देखिए छः दो बार लिखेंगे हम स्क्वायर इसलिए, और तीन से कट जाएगा दो बार में चले जाएगा तीन से, तो आ जाएगा हमारा, मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ बीस पाई। हमें शंकु का आयतन मिल गया। अब हमें बेलन का आयतन निकालना है, तो बेलन का आयतन निकालना है तो हमें यह ध्यान रखना होगा कि हमें जो है बेलन की हाइट नहीं दी गई है, यहाँ से यहाँ तक की हाइट नहीं दी गई है। हालांकि शंकु का हाइट दिया हुआ है हमें ओ से लेके टी तक, लेकिन बेलन की हाइट हमें नहीं दी है। तो बेलन की हाइट कहाँ से निकलेगा, देखिए यहाँ से, यहाँ देखिए अब एक ट्रायंगल बन रहा है, ठीक है। और ये जो ये वाली लाइन है ये बेलन की हाइट के बराबर लाइन है, तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं इसको। देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी फाइव है और यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी थ्री होगी, क्योंकि टोटल शंकु का क्या है छः सेंटीमीटर। यहाँ पे देखिए छः सेंटीमीटर है टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक, और तीन सेंटीमीटर क्या है बेलन की त्रिज्या है, यहाँ पे तीन सेंटीमीटर बेलन की त्रिज्या है। तो छः से तीन घटा देंगे तो यहाँ से यहाँ तक की कितनी हो जाएगी तीन सेंटीमीटर। तो अब इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगा लेंगे, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, और यहाँ से हमें ये लंबाई निकल जाएगी और ये लंबाई हमारी इस लंबाई के बराबर है। तो यहाँ से आ जाएगा लंब का स्क्वायर बराबर पच्चीस हो जाएगा माइनस नौ बराबर सोलह आ जाएगा। यहाँ पे पाँच रखेंगे और पाँच का स्क्वायर कर देंगे और यहाँ हम तीन रखेंगे आधार पे। तो इसको हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास लंब आ जाता है चार सेंटीमीटर और लंब ही हमारा क्या है एच बराबर चार सेंटीमीटर है। तो हमारा हाइट निकल गया, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी क्या है चार सेंटीमीटर, यहाँ से और यहाँ तक की दूरी, या तो फिर यहाँ से यहाँ तक की दूरी। तो इसको हम इसमें रख देते हैं। बेलन का आयतन क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो आर हमें दिया हुआ है तीन सेंटीमीटर, एच हमने निकाल लिया है चार सेंटीमीटर, तो हम वैल्यू को पुट कर देते हैं। जैसे वैल्यू रखते हैं हमारे पास क्या आ जाएगा आंसर छत्तीस पाई आ जाएगा, मतलब बेलन का आ जाएगा हमें छत्तीस पाई। और हमसे पूछा क्या है छायावृत्त भाग का आयतन पूछा है, तो हम शंकु के आयतन से बेलन का आयतन घटा देंगे। तो 120 पाई क्या है शंकु का आयतन, तो बेलन का आयतन कितना है छत्तीस पाई, तो इसको घटा देंगे हम तो आ जाएगा चौरासी पाई, जो कि हमारा आंसर है option B. Question number fifty two देखते हैं। राम दो हज़ार रुपये में एक मोबाइल खरीदता है तथा सोहन को तीन हज़ार रुपये में बेच देता है। सोहन उसे राकेश को तीन हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच देता है। तब राकेश को उस मोबाइल के लिए राम से कितना प्रतिशत ज़्यादा भुगतान करना पड़ेगा? तो इसको सिंपल मैं समझाता हूँ। राम ने दो हज़ार में ख़रीदा था, सोहन को बेच दिया तीन हज़ार में, और सोहन ने राकेश को बेच दिया तीन हज़ार पाँच सौ रुपये में। और इसने पूछा क्या हमें, तब राकेश को उस मोबाइल के लिए राम से कितना प्रतिशत ज़्यादा भुगतान करना पड़ा, मतलब राकेश को इस राम से कितना प्रतिशत ज़्यादा भुगतान करना पड़ा। तो देखिए राम का जो मूल्य है हमारा क्रय मूल्य के बराबर हो जाएगा, क्योंकि दो हज़ार रुपये है, दो हज़ार से इसने खरीदा था और उसी से हमें कंपेयर करना बोला है, मतलब इसी से तुलना करने बोला है। तो यहाँ देखिए राम दो हज़ार में खरीदा था और राकेश पैंतीस सौ में खरीद रहा है, मतलब विक्रय मूल्य हो जाएगा राकेश का पैंतीस सौ रुपये। तो यहाँ पे हम लाभ का परसेंट निकाल लेते हैं। तो क्या होता है, लाभ परसेंट बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य अपॉन क्रय मूल्य, और यहाँ पे हंड्रेड से गुणा होता है। तो इसी वैल्यू को रख देंगे हम लोग। विक्रय मूल्य कितना हुआ हमारा पैंतीस सौ रुपये, पैंतीस सौ रुपये हो गया, और दो हज़ार रुपये हमारा क्रय मूल्य हो गया। तो यहाँ पे वैल्यू रख देते हैं। जैसे ही हम इसको सॉल्व करते हैं, यहाँ से माइनस करेंगे तो हमें आ जाएगा पंद्रह सौ, दो हज़ार नीचे में जीरो जीरो कट जाएगा, एक जीरो कट जाएगा यहाँ से, और डेढ़ सौ और ये दो, तो यहाँ से हम डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा पचहत्तर परसेंट। तो हमारा आंसर क्या है, ऑप्शन सी पचहत्तर परसेंट। चलिए आगे को देखते हैं। Question number fifty three, A B C D तथा ई न्यायालयों में राजनेताओं के विरुद्ध लंबित मुकदमों की संख्या क्रमशः तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार तथा एक हज़ार थे, जिनमें निर्णय आने के बाद क्रमशः पचास, बीस, दस, चालीस तथा तीस राजनेता दोषमुक्त पाए गए। अतः दोषी राजनेताओं का प्रति न्यायालय औसत है। तो इस क्वेश्चन को आपको समझना है, क्या बोल रहा है। A B C D E पांच न्यायालय है, उसमें क्या है, इतने सारे मुकदमे थे, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, एक हज़ार, ये मुकदमे थे, जिसमें से क्या है, इतने जो संख्या दिए हुए राजनेता है दोष मुक्त पाए गए हैं। तो उसने बोला है जो दोषी है राजनेता है ना, उसमें औसत न्यायालय का कितना आ रहा है, मतलब दोषी राजनेताओं के एक न्यायालय में कितने केस होंगे, हमें औसत निकालना है, ठीक है। तो देखिए न्यायालय क्या है, A B C D E, और मुकदमे कितने हैं, तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार और एक हज़ार। तो इसको हम जोड़ लेंगे पंद्रह हज़ार हो जाएगा। कितने दोष मुक्त है, तो डेढ़ सौ हुए यहाँ पे। तो इसको हम इससे माइनस कर देंगे तो बचेगा कितना, चौदह चौदह हज़ार आठ सौ पचास। चौदह हज़ार आठ सौ पचास जो है ये क्या है, दोषी है। तो ये दोषी है तो प्रत्येक न्यायालय में कितने केस जाएंगे, मतलब राजनेताओं के, तो हम इसका औसत निकाल लेते हैं। तो कुल दोषी राजनेता कितने हो जाएंगे, चौदह हज़ार आठ सौ पचास, और कुल न्यायालय कितने हैं, पाँच। तो इसका औसत निकालेंगे तो आ जाएगा दो हज़ार नौ सौ सत्तर, जो कि ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए इस वीडियो में हम लोग यहीं तक देखते हैं, आगे के जो क्वेश्चन है अगले वीडियो में देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिए, और अगर आपका कोई फ्रेंड जो CG patwari की तैयारी कर रहा हो तो उसको आप शेयर कर दीजिए, और आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।